अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आप सबके? आई होप कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। So welcome back to my channel. तो जी आज माशाल्लाह से Ramzan का है चौथा रोज़ा और मैंने व्लॉग स्टार्ट किया है यहाँ पे सुबह के टाइम से। तो सुबह के टाइम से यहाँ पे तकरीबन टाइम था साढ़े आठ से नौ के दरमियान का टाइम था और मैं बस अभी किचन में आई थी क्योंकि मुझे बनाना था नाश्ता। तो यहाँ पे मैं बना रही थी नाश्ता छोटी अम्मी के लिए और साथ में उस्मान के लिए। तो यहाँ पे ना बस हमारे घर में कुछ ऐसी रूटीन होती है कि सहरी अफ्तारी तो चलती है, लेकिन साथ साथ जो है ना, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है अब छोटा जब बच्चे होते हैं ना घर में जिनके, तो उनको पता है क्योंकि बच्चों के तो रोज़े नहीं होते, जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है उनकी रूटीन तो फिर वही चलनी होती है खाने पीने की, बाकी जो भी कुछ हो तो खैर उनके लिए फिर जो भी आपको नाश्ता वगैरह, और घर में अगर कोई बुज़ुर्ग वगैरह भी हो, कोई बड़े हो जो रोज़ा नहीं रख सकते किसी वजह से, तो फिर ज़ाहिर सी बात है फिर उनके लिए भी तो ज़ाहिर सी बात है बनाना पड़ता है। तो खैर सब काम साथ साथ ही चलते हैं। तो मैं बस यहाँ पे ना अभी नाश्ता बना रही थी छोटी अम्मी के लिए और उस्मान के लिए। और Ramzan में ना उस्मान की रूटीन भी समझ लें हमारी तरह चेंज हो गई है, मतलब बड़ों की तो रूटीन थोड़ी Ramzan में जैसे चेंज हो जाती है बिल्कुल, तो उस्मान की भी जो रूटीन है ना वो थोड़ी चेंज हो गई है। जब से Ramzan आया ना तो उसकी उठने की टाइमिंग जो है ना वो बहुत जल्दी हो गई है। हालांकि वो पहले बहुत मतलब काफ़ी लेट उठता था, दस ग्यारह के दरमियान में उठता था और फिर नाश्ता करते करते उसको साढ़े ग्यारह कभी कभी पौने बारह बज जाते थे, क्योंकि वो खाते खाते भी टाइम लेता है ना, तो छोटा है अभी तो। लेकिन ये कि अब वो ना सुबह जब मेरे हस्बैंड जा रहे होते हैं ना जॉब पे, तो वो ना उस टाइम समटाइम्स उठ जाता है साढ़े आठ बजे, नहीं तो फिर नौ बजे, कभी साढ़े नौ। तो ये जो तीन से चार रोज़े गुजरे हैं ना, इसमें उसकी यही रूटीन रही है। तो तीन दिन तो उसने बिल्कुल बहुत अर्ली उठा ऐसे, बस एक दिन वो थोड़ा सा लेट हो गया था। तो खैर फिर वो जब उठता है उसके लिए वैसे ही नाश्ता बनता है। लेकिन फिर ये है कि बस वो हमारे घर में जब फ़र्स्ट रोज़ा था ना, तो उस दिन बस हमारे घर में पूरा दिन जो है ना सही वाली मतलब गैस थी और प्रॉब्लम नहीं था हुआ, कोई भी इशू नहीं था हुआ। जब उस्मान उठा उसको मैंने नाश्ता बना दिया था। लेकिन उसके बाद जी सेकंड डे से ना जी उन्होंने फिर से वैसे ही हो गया कि गैस जो थी वो अपने टाइम से जाने लग गई। तो फिर यही होता है कि मैं नाश्ता जो है वो इसी टाइम पे बना लेती हूँ, क्योंकि फिर साढ़े नौ के बाद ना गैस का इशू होता है और फिर अगर उस्मान लेट उठेगा या फिर मैं अगर लेट उठूँगी तो फिर छोटे भी के लिए भी नाश्ता ना नहीं बन पाएगा, क्योंकि फिर गैस ही नहीं होती और सिलेंडर भी घर पे होता है, लेकिन ना फिर वही बात है कि उस पर इतने अच्छे से मतलब ये सब पराठे वगैरह नहीं बनते हैं। तो मैंने ना आप लोगों के साथ जो लास्ट व्लॉग शेयर किया था वो छोटी सी एक वीडियो थी जो कि सहरी की रूटीन थी। तो मैंने आज भी यही सोचा था कि आपके साथ ना सहरी से आ, मतलब अफ्तारी तक का जो एक प्रॉपर व्लॉग है ना वो शेयर करूँगी। लेकिन दो दफ़ा ऐसा हो गया है, मतलब अभी चार रोज़े गुजरे हैं सिर्फ और दो दफ़ा ऐसा हो चुका है कि हमारी सहरी में आँख नहीं खुली। तो ऐसा हुआ कि एक दफ़ा, लेकिन ये कि कुछ टाइम पहले खुल जाती है, कोई दस पंद्रह मिनट पहले। आज भी ऐसे ही हुआ था कि पंद्रह मिनट पहले खुली थी। तो खैर फिर बस मैंने जल्दी से जो है वो नाश्ता तो बना ही लिया था, सहरी बना ली थी, तो हम लोगों ने कर ली।
लेकिन अगर जैसे बहुत ही लेट हो जाए, जैसे सिर्फ पाँच मिनट बचता है, तो फिर तो बिल्कुल बहुत ही मुश्किल हो जाती है ना। तो बस ये है कि अगर पंद्रह मिनट भी एटलीस्ट हो ना तो काम चल ही जाता है। अल्लाह का शुक्र है सहरी हो गई थी, लेकिन ये कि आँख लेट ही खुली थी तो फिर मैंने कोई वीडियो वगैरह कुछ भी शूट नहीं किया, क्योंकि अगर मैं शूट करती ना तो फिर बहुत लेट हो जाता, फिर सहरी ना ना हो पाती शायद। तो फिर इसीलिए मैंने उस टाइम कोई वीडियो नहीं बनाई। बाकी काम जो भी थे साथ साथ वो चल रहे थे, कुरान मजीद वगैरह पढ़ा था, नमाज़ पढ़ी, फिर हम लोग सो गए। लेकिन फिर अभी मैंने सोचा कि मैं ना व्लॉग अभी से स्टार्ट कर लेती हूँ, अगर सहरी की नहीं बनी तो कोई बात नहीं, आपके साथ फिर किसी दिन ना सहरी का एक व्लॉग जो होगा ना, सहरी से इफ्तार रूटीन, वो शेयर करूँगी, क्योंकि मुझे लगता है कि ना ये जो व्लॉग होता है ना सहरी से इफ्तारी बड़े अच्छे लगते हैं। अफ्तारी की रूटीन भी बड़ी अच्छी लगती है और जो सहरी की रूटीन है ना वो भी सब घरों में एक अपना ही एक माहौल चल रहा होता है और सहरी की सबके घरों में एक रौनक होती है। तो कुछ घरों में कुछ एक दो लोग उठे होते हैं और कुछ घरों में पूरा पूरा घर माशाअल्लाह उठा होता है। तो आपके साथ किसी दिन वो भी शेयर करूँगी। तो अभी बस यहाँ पे फिर नाश्ता बस बन गया था और मैं बस यहाँ पे ना साथ साथ जो भी थोड़ा बहुत क्लीनिंग था वो भी कर लूँगी ताकि जो बाद में ना मुझे ज़्यादा फिर करना ना पड़े। और ये जो मैं आपके साथ व्लॉग शेयर कर रही हूँ ये चौथे रोज़े का है माशाल्लाह। तो ये चौथे रोज़े वाले दिन फ्राइडे था, जुमे का दिन था माशाल्लाह। तो आज फ्राइडे ही है और बाकी सारे जुमे के दिन के जो काम होते हैं वो भी साथ साथ चलने थे। आ, मुझे मतलब उस्मान को पहले मैंने सोचा था वैसे नहलाऊँगी क्योंकि आज मौसम भी अच्छा था, लेकिन फिर मुझे हस्बैंड मना कर रहे थे क्योंकि उसका ना कुछ गला वगैरह ख़राब था। क्योंकि आपको पता है अभी दो दिन से धूप निकली हुई, लेकिन पिछले दिनों ना अच्छी खासी तेज़ बारिश हुई थी और मौसम एकदम से ठंडा हो जाता है, पता ही नहीं चलता। तो फिर मुझे यही था कि कहीं उसको दोबारा से ना फ़्लू वगैरह ना हो जाए, क्योंकि बिल्कुल अभी एक दिन पहले ही ठीक हुआ है। तो फिर आज खैर मैंने उसको नहीं नहलाया, संडे को इंशाल्लाह फिर मैं सोचती कि नहला दूँगी। अभी मैंने उसके लिए यहाँ पे स्वेटर वगैरह निकाला हुआ था कि कपड़े वगैरह चेंज कर देती हूँ उसके। और बस उसके बाद फिर मैंने शॉवर ले लिया था। नाश्ते के फ़ौरन बाद तो नहीं लिया था, उस्मान को नाश्ता करवाया और उसके बाद फिर घर के थोड़े काम शाम थे, कमरा वगैरह सेट किया था और लाउंज वगैरह ठीक किया, बाकी किचन क्लियर किया। और उसके बाद फिर मैं नहाने चली गई थी और उस वक्त भी उस्मान जाग ही रहा था, आज वो बिल्कुल भी नहीं सोया, पूरा दिन नहीं सोया। और पूरा दिन मतलब उसका ऐसे ही गुजर जाता है, खाते पीते खेलते भागते। और जब मैं उसको सुलाऊँ भी ना तो वो नहीं सोता, उसे यही होता है कि जब सब बाहर हैं तो मैं अकेला क्यों सो रहा हूँ, तो या तो वो सब सोए उसके साथ तो वो सोता है, वरना वो नहीं सोता। तो खैर उसका फिर रूटीन यही चल रहा है आजकल और देखते हैं जब तक उसकी रूटीन चल रही है तो जैसे वो चाह रहा है तो फिर मैं वैसे ही कर लेती हूँ। और ये कि वो खा पी के मुझे ना फिर तंग नहीं करता, वो खेलता रहता है माशाल्लाह। तो बस अभी यहाँ पे जी छोटी अम्मी ना कुछ काट रही थी प्याज और टमाटर वगैरह, जो भी मसाला होता है ना सालन का। तो आज बने थे हमारे घर में काले चने, जो कि उन्होंने रात को भिगो के रखे हुए थे। तो बस अभी ना वही फिर वो सारा सामान जो है वो लेके बैठी थी। हालांकि इस वक्त बिल्कुल भी गैस नहीं होता है, आपको जैसे कि मैंने पहले बताया था कि बारह बजे तक भी ना एक बजे तक भी गैस नहीं होती है। तो फिर ये था कि बस वो सिर्फ काट देती हैं ताकि जब बाद में गैस आएगी आराम से तो फिर सिर्फ एक उसको कुक ही करना होगा।
तो बस अभी यहाँ पे उस्मान को रेडी कर दिया था और उस्मान अभी यहाँ पे बाहर आ गया था। अच्छा अगर आपसे मुझसे ना घर की जो भी सफाई की रूटीन होती है ना वो पूछे तो हमारे घर में ना सफाई सिर्फ़ एक दिन होती है, मतलब वीक में एक दिन होती है। तो बाकी नीचे जो है वो डेली सफाई होती है। तो आंटी भी आई हुई थी, वो नीचे की सफाई कर रही थी और हम लोगों ने ना एक दिन पहले जो है ना वो रात में सफाई करवाई थी अफ्तारी के बाद। तो आंटी से पूछ लिया था क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कुछ हेल्पर्स होती हैं ऐसी जिनका रोज़ा नहीं होता, लेकिन हमारी जो आंटी है ना उनका रोज़ा होता है माशाल्लाह, तो वो रोज़े सारे रखती हैं। तो हम उनसे पूछ लेते हैं कि आपको जब आसानी हो रोज़े से पहले या रोज़ा खोलने के बाद, तो वो कहती है कि मैं अफ्तारी के बाद ना आराम से आके सफाई कर दूँगी। तो उन्होंने एक रात पहले सफाई की थी तो घर बिल्कुल साफ़ सुथरा था। तो बस अभी वो नीचे की सफाई कर रही थी और उस्मान जो है ना जब भी कोई ऐसे बाहर जाता है तो उसकी कोशिश होती है कि वो पहले बाहर निकल जाए और अभी मुझे स्लीपर्स दे रहा था कि मैं भी उसके साथ बाहर आ जाऊँ। तो खैर बस उसको फिर सारा दिन ऐसे ही है, उसके साथ फिर रहना पड़ता है कि उसको या तो मैं अंदर ले आऊँ या फिर थोड़ी देर उसके साथ बाहर ही खड़ी हो जाऊँ। तो अभी तो बस वो अंदर आ गया था। उसके बाद फिर अभी जुमे का टाइम अभी होने वाला था, तकरीबन यहाँ पे सवा एक का टाइम हो रहा था शायद जब मैं कुरान पाक लेके बैठी थी ताकि पौना घंटा तो मैं थोड़ा सा पढ़ लूँ क्योंकि हमारे यहाँ पे ना दो बजे होता है जुमे की नमाज़। तो फिर ये है कि मैं तब पढ़ लूँगी। और अभी मैं पढ़ी थी सपारा। तो कुरान पाक की रूटीन भी बस मेरी ऐसी ही है कि मैं थोड़ा सहरी में पढ़ लेती हूँ, थोड़ा दिन में मुझे कोई भी टाइम मिलता है ना, समटाइम्स इफ्तारी के बाद और समटाइम असर के बाद या फिर कभी-कभी इस टाइम तो मैं पढ़ लेती हूँ। तो फिर ये है कि आराम से ना पढ़ा जाता है, वरना क्योंकि ज़ाहिर सी बात है जब आपके साथ एक छोटा बच्चा हो ना तो फिर उसके काम हाँ, उसको नहीं पता होता कि मम्मा कोई ज़रूरी काम कर रही हैं या कोई बड़ा इंपॉर्टेंट काम कर रही हैं, अभी उनको डिस्टर्ब नहीं करना। लेकिन फिर जब वो कुछ डिमांड करता है तो फिर वो सब काम छोड़ने पड़ते हैं। तो अभी ये टाइम है जी शाम का और जब उसके बाद बस मैंने नमाज़ वगैरह पढ़ी थी और उसके बाद जी मेरे पास बच्चे आ जाते हैं पढ़ने के लिए। तो पढ़ा के मैं तकरीबन पाँच सवा पाँच फ़ारिग होती हूँ और उसके बाद फिर मेरी हिम्मत नहीं होती कि मैं किचन में जाऊँ या फिर कुछ करूँ। तो खैर लेकिन करना पड़ता है। तो अभी यहाँ पे खाना बन चुका था, काले चने बने थे आज और अभी ना यहाँ पे तड़के की तैयारी हो रही थी चावलों के लिए। तो क्योंकि चावल वगैरह जो है ना वो थोड़े मतलब तड़के वगैरह लगा लेते हैं, जो पानी उसका बनता है ना तड़के में वो बना लेते हैं ताकि बस चावल ही एंड में बस डालने होंगे तो फटाफट काम हो जाता है अफ्तारी के फ़ौरन बाद। तो यहाँ पे जी मैंने बना ली थी ये फ्रूट चाट। अच्छा जब ना रमज़ान आने वाले थे तो मुझे ना हस्बैंड कह रहे थे कि इस दफ़ा ना ज़्यादा अफ्तारी में एहतमाम नहीं करेंगे, क्योंकि वो इसलिए कह रहे थे क्योंकि ना हम जब भी पहले भी मतलब मैं अफ्तारी बनाया करती थी तो अक्सर ना फिर ये होता था कि हम लोग रात का खाना नहीं थे खा पाते और अभी भी बल्कि पहले रोज़े में ऐसे ही हुआ था कि अफ्तारी जो है वो सारी बाहर से आई थी और फिर इतना हम लोग फुल हो गए थे कि हम लोगों ने खाना नहीं खाया। तो फिर यही होता है कि सालन जो होता है वो फिर सहरी या अफ्तारी में यूज़ होना होता है, या तो वो बच जाता है या फिर जो उसके साथ रोटी चावल बने हो ना वो भी ज़ाया हो जाते हैं। तो फिर ये भी तो रिज़्क है ना, तो फिर ज़ाया होना अच्छी बात नहीं है, तो गुनाह तो अलग है। तो फिर खैर वो सोच रहे थे कि कुछ ना हल्का फुल्का ही हो जाए या फिर समटाइम्स ना भी बनाओ तो खैर है, खाना हो जाए बस, अच्छे खाने में मतलब अच्छा हो जाए। तो इसीलिए ना फिर इस वक्त वैसे तो मैंने पहले रोज़े में कुछ नहीं बनाया, लेकिन खैर वो पहला रोज़ा था तो उनसे रहा नहीं गया। और फिर दोनों जो भाई हैं, मोहसिन भाई और अहमद गए थे बाहर, फिर वो जो है ना थोड़ा बहुत सामान ले आए थे। उसके बाद जी बस फिर मैं यहाँ पे तैयारी करी थी अभी ये आलू के जो पकौड़े होते हैं ना, आलू की कतलियाँ बनती है बेसन वाली, उसका। और ये कतलियाँ ना मतलब छोटी अम्मी को भी बहुत पसंद है और अहमद भी बहुत शौक़ से खाते हैं और मुझे भी बहुत पसंद है। ये इतने क्रिस्पी से बनते हैं ना, इसका बस ये एक ट्रिक होती है कि आपने ना बेसन को बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना और बहुत ज़्यादा ना इसको गाढ़ा भी नहीं रखना तभी ये क्रिस्पी बनते हैं। अगर आप इसको बहुत गाढ़ा रख दोगे ना तो वो बड़ी मोटी सी लेयर आ जाती है आलू के ऊपर, फिर वो क्रिस्पी फ्राई नहीं होते। और अगर आप बहुत पतला रख दोगे तो फिर वो आलू पे स्टिक ही नहीं होगा बेसन, वो सारा ना उतर ही जाएगा पानी की तरह, तो फिर आलू ही बस नज़र आएंगे। तो अगर आपको अच्छी कोटिंग चाहिए क्रिस्पी सी तो फिर आपने थोड़ा सा ना मीडियम सा उसका ना डेंस मतलब रखना है उसको। तो बस इफ्तारी बनाने के बाद फिर हम लोग ऊपर ही चले गए थे। ऊपर वाले पोर्शन में मेरे जो देवर हैं मोहसिन भाई वो और उनकी वाइफ़ रहती हैं। तो वैसे तो हमारा किचन एक ही है, जो मतलब ये वाला किचन है, मतलब हमारा जो भी खाना शाना बनता है वो सब इधर ही होता है, इकट्ठा होता है। लेकिन क्योंकि आजकल Ramzan है तो थोड़ा बहुत वो भी तैयारी करती है और फिर थोड़ा बहुत मैं कर लेती हूँ, तो बाकी कुछ समय कुछ समटाइम्स ऐसा होता है कि बाहर से भी आ जाता है। तो फिर ये होता है कि हम लोग फिर ऊपर ही चले जाते हैं क्योंकि उनका एक छोटा सा माशाअल्लाह बेबी भी है, तो फिर समटाइम्स वो सो रहा होता है, समटाइम्स जाग रहा होता है, तो फिर थोड़ा छोटे बच्चे के साथ थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो मैं जब ये सोचती हूँ ना तो मुझे उस्मान का टाइम याद आ जाता है। खैर अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है कि वो टाइम बहुत अच्छे से गुज़र गया। और फिर बस हम लोग ऊपर चले जाते हैं और मिल के इफ्तारी करते हैं। और वैसे भी मुझे लगता है कि आप लोग जितना मर्ज़ी जैसे कुछ लोगों के किचन सेपरेट होते हैं, खाना सेपरेट होता है, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जो Ramzan का महीना ना वो इतना बरकत वाला महीना है, मुझे लगता है इसमें ना जो कुछ भी हो जाए ना कि आपको ना बेशक अलग अलग किचन में कुछ भी बन रहा हो कि एक ने कुछ बनाया कोई किसी और ने, तो ये तो एक हेल्प ही होती है मिल के करना, मिल के करने में वैसे ही एक बरकत है। तो मुझे लगता है लेकिन ना बैठ के जो खाने में है ना, मतलब मिल के बैठ के खाने में, तो उसमें बहुत ही बरकत होती है। तो जो भी हो, जो भी बनाए मिल के बैठ के खाएँ, ऊपर वाले नीचे आ जाएँ, नीचे वाले ऊपर चले जाएँ, तो बस ये कि मिल के खाएँ ना तो बहुत बरकत होती है। अल्लाह ताला बहुत बरकत करने वाला है खाने में, रिज़्क में। तो बस अभी यहाँ पे देखें जी, ये बड़े मज़े के क्रिस्पी से जो है ये भी आलू की कतलियाँ फ्राई हो गई थी। और बाकी इतनी जो है ना आपको खाना भी साथ साथ नज़र आ रहा होगा, प्रेशर कुकर और चावलों की एक देगची पड़ी हुई है। तो बाकी साथ साथ मैं भी यहाँ पे शरबत की तैयारी कर रही थी, थोड़ा बहुत मैंने जामे शीरी बना लिया था, तो बस इस तरह की थोड़ी बहुत तैयारी कर ली थी और साथ में मैंने फ्रूट चाट रेडी कर ली थी। और आगे भी इंशाअल्लाह मैं आपके साथ जो है ना, आज तो मैंने बहुत ही सिंपल सा मेन्यू रखा था, बहुत ही सिंपल थी जो मेरा बस दिल चाह रहा था या छोटी अम्मी को बहुत पसंद है ये वाली जो है ना आलू की कतलियाँ, तो बस मैंने वो बना लिया था। और फ्रूट चाट तो सबको ही पसंद है। तो लेकिन आपके साथ ना आगे इंशाअल्लाह बहुत ही मज़ेदार सी कोई रेसिपी इफ्तारी के लिए ज़रूर शेयर करूँगी, तो आप लोग ज़रूर उसके लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। और बस यहाँ पे हम लोग नमाज़ से फ़ारिग हुए थे, आधा घंटा बस रेस्ट किया और फिर हम लोग यहाँ पे खाना खा रहे थे। तो बस यहीं पे व्लॉग को मैं आज के एंड करूँगी। I hope कि आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करना और कमेंट करना और चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना। साथ साथ मेरे इंस्टाग्राम को ज़रूर फॉलो करना और मुझे कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें। तो बस आपसे मिलूँगी इंशाल्लाह अब नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।